दोस्तो आज मैं आपके लिए पांचे से जानवा लेकर आया हूँ जिनको हाली में खोजा गया जो आपके हो सुडा देगी क्योंकि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि धर्ती पर एसे भी जानवार रहते टू हेडेड सार्क एक मचुआरे ने निदरलेंड में इस सार्क को खोजा था जिसके एक नई बलकी दोसिर थे जिसने वाँ मुझूद सभी लोगों को चोका दिया लेकिन बाद में जब इसके बारे में इंटरनेट पर सार्च किया गया तो लोगों को पता चला कि इससे पहले भी कई बार दो इस सार्क को दुनिया के कई ओर समुद्रों में खोजा गया विग्यानिक आज भी इस बात का पता लगाने में लगे हुए कि क्या सच में ये सार्क की कोई प्रजाती है या ये सार्क में हुआ कोई जेनेटिक डिसोडर है वुल्फ इल मेट रोकोल्ड के दौरा पोस्ट किय गई इस वीडियो में आप इस वुल्फ इल को देख सकते हो जिसे उसने तब पकड़ा जब उसने मचली पकड़नी के लिए पानी में अपने ट्रेप को डाला फिर उसके ट्रेप में ये वुल्फ इल फास गई मेट ने बताया कि जब उसने इसे पकड़ा तो इसके मूँ में बड़ी मचली के बोंस मुझूद थे जो कि लोगों को अक्सर काफी कमी दिखाई देते हैं। वनिला वेंडर उडलोस। गॉल्फ ओफ मेक्सिको की गेराई में इस क्रियेचर को खोजा गया। जो कि सर्फर के द्वारा बिचाए गए 2600 फिट गेरे ट्रेप में फस गई। क्योंकि ये समुदर की सतर पर रहती है। जिसका इससे किसी भी इंसान का सामना इस क्रियेचर से होना काफी मुश्किल है। लेकिन जब इसके डियेचर की जांच की गई। तो पता चला की ऐसा पेली बाहर था जब इस क्रियेचर को इंसानों द्वारा देखा गया था। क्योंकि इसके डियेने का कोई रिकोर्ड वेज्यानिकों के पास पेले नहीं था। मिथिकल वाटर मोस्टर 2022 में इंटरनेट पर डाले गए इस वीडियो में एक अजीब से दिखने वाले क्रियेचर को देखा गया। जो कि अपने दातों से पिंजरे को काट रहा था। में फिल्म आया गया ये वीडियो जिसके बारे में जब वहां के लोकल लोगों से पूछा गया तो उनका कहना था कि असल में ये किरियेचर चैनीज मेथोलोजी में देखा गया। वाटर मॉंस्टर हो सकता है। वहीं इसे ध्यान से देखने पर ये आपको एक भालू जैसा दिखाई देगा जिसके बाल उड़ चुके। गमी स्क्वेरल लंडन के एक म्यूजियम में काम करने वाले कुछ मरीन एक्सपर्ट्स ने समुंदर की 16 फिट गेराई में इस मेगा फाउना को डिसकवर किया जिसके 55 सेंपल्स की जाच की गई तो पता चला कि वो सभी सेंपल्स अलग-अलग जानवरों के थे जिसमें से ए लाइक करने में सिर्फ एक सेकिन लगेगा इसलिए वीडियो को लाइक करकर चैनल को सब्सक्रेब कर ले वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्ले सब्सक्रेब करना मत बूलना